हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा php course से रिलेटेड 209 tutorial है और इस कोर्स में हम एक shopping website का प्रोजेक्ट कवर करने वाले हैं। यहाँ पर जो ये प्रोजेक्ट है ये मैं आपको कंप्लीट बनाना नहीं सिखा रहा हूँ, जस्ट मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इसको हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कैसे करना है और इसे इंप्लीमेंट कैसे करना है। अगर आप इस प्रोजेक्ट को समझना चाहते हैं तो आपको पिछली हमारी कुछ वीडियोस के कुछ पॉइंट्स जरूर क्लियर होने चाहिए। तो ये पहले समझते हैं कि वो पॉइंट्स कौन-कौन से हैं जिसकी हेल्प से आप इस तरीके का प्रोजेक्ट बना सकते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको अगर ये प्रोजेक्ट कवर करना है तो सबसे पहले आपको आनी चाहिए php और mysql, जो हम अपनी पिछली वीडियोस में कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैं सबसे पहले यही कहूँगा कि आप php और mysql का कोर्स कीजिए और उसमें मैंने एक न्यूज़ ब्लॉग का एक वेबसाइट का प्रोजेक्ट बनाना सिखाया है, उस प्रोजेक्ट को जरूर कवर कीजिए। उस प्रोजेक्ट और इस प्रोजेक्ट में सिर्फ एक ही डिफरेंस है कि यहाँ पर हमने php की ऊप्स फंक्शनैलिटी को यूज़ किया है, क्योंकि अभी जस्ट हमने यहाँ पर php oops ही खत्म किया है और उसी को यूज़ करके हम इस प्रोजेक्ट को बना रहे हैं। और php oop series के अंदर ही मैंने आपको एक क्रूड क्लास बनानी सिखाई थी, उसी सेम क्रूड क्लास को हम इस प्रोजेक्ट में यूज़ करने वाले हैं। तो मेरा सजेशन यही है कि आप इस क्रूड क्लास को भी बनाना पहले से सीख लीजिए, क्योंकि इस कोर्स में मैं यहाँ पर आपको क्रूड क्लास के बारे में कुछ नहीं बताने वाला, क्योंकि ये सारा कुछ मैं पहले आपको बता चुका हूँ। जस्ट मैंने उन सबको कंबाइन करके एक प्रोजेक्ट बनाया है। और इसी के साथ में आनी चाहिए आपको ajax, ajax with php। इससे रिलेटेड भी हमने कुछ वीडियोस कवर कर चुके हैं पहले php course के अंदर ही। अगर आपने वो वीडियोस भी नहीं देखी हैं तो मैं आपसे यही कहूँगा कि उस कोर्स को भी कवर कर लीजिए। तो आइए अब देखते हैं कि इस प्रोजेक्ट को हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कैसे करना है और इसे इंप्लीमेंट कैसे करना है। यहाँ देखिए, वेब ब्राउजर के अंदर मैंने अपनी वेबसाइट ओपन कर ली है जिसका नाम है yahoo baba dot net. आप यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर जो ऊपर मेन्यू दिख रहा है आपको ब्लू कलर में, यहाँ पे आपको एक लिंक दिखेगा जिसका नाम है कोड प्रोजेक्ट्स। हमारी जितनी भी वीडियोस बनती हैं उससे रिलेटेड प्रोजेक्ट्स आपको यहीं से डाउनलोड करने के लिए मिल सकते हैं। तो जैसे कि हम shopping website का प्रोजेक्ट कवर करने वाले हैं तो यहाँ पर आपको दिखेगा ऊपर एक shopping website project. अगर इसके बाद कोई भी और प्रोजेक्ट्स आ जाते हैं तो यहाँ पर एक कैटेगरी भी आपको दिख रही है लेफ्ट साइड में php नाम से, आप यहाँ पर भी जाकर इस प्रोजेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड जो पेज है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप स्क्रॉल करके यहाँ पर आपको डाउनलोड का लिंक मिलेगा। इससे पहले आपको हमारी वेबसाइट पर लॉगिन कर लेना, तभी आप इस प्रोजेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इस प्रोजेक्ट को मैं सेव कर लेता हूँ अपने एस टी डॉक्स फोल्डर के अंदर, जो मेरा सी ड्राइव के अंदर है। ये देखिए ज़िप फाइल है, मैं इसे डाउनलोड करने लगा हूँ। मैंने यहाँ पे सेव पे बटन पे क्लिक किया और ये प्रोजेक्ट जो है डाउनलोड हो चुका है। अब मैं इसे अनजिप करके आपको इसको कॉन्फ़िगर कैसे करना है उसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ देखिए विंडोज़ एक्सप्लोरर के अंदर मैंने यहाँ पर अपना प्रोजेक्ट ऑलरेडी जो डाउनलोड कर रखा है उसको मैं यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे राइट क्लिक किया और यहाँ पे कर दिया एक्सट्रैक्ट हेयर।
ये देखिए यहाँ पर हमारा जो ये प्रोजेक्ट है एक्सट्रैक्ट हो चुका है, जिसका नाम है शॉपिंग प्रोजेक्ट। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक फाइल दिखेगी जिसका नाम है इंस्टॉलेशन स्टेप्स डॉट टी। इसी में ही जैसे भी इंस्टॉल करना है इस प्रोजेक्ट को, उसके बारे में पूरे स्टेप बाय स्टेप एक मैनुअल दी हुई है, जिसे आप इजीली पढ़कर इसे इजीली इंस्टॉल भी कर सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ देखिए ये फाइल जो है ओपन हो चुकी है। अब इसमें जो सबसे पहला स्टेप है आप यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टॉलेशन स्टेप्स दिए हुए हैं सारे। तो सबसे पहला स्टेप और दूसरा स्टेप मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, जिसके अंदर हमने सबसे पहले डाउनलोड किया जिप फाइल को, फिर उसको अनजिप किया। अगर आप वैम्प में php की कोडिंग करते हैं तो आप इस वाले पाथ को फॉलो करेंगे, और अगर आप एग्जाम में काम करते हैं तो आप इस वाले पाथ को फॉलो करेंगे। इसके बाद हमारे को क्या करना है, इसके बाद हमारे को ओपन करना है अपना PHP my admin और वहां पे एक डाटाबेस क्रिएट करना है। आप किसी भी नाम का डाटाबेस क्रिएट कर सकते हैं। मैं बेसिकली यही वाले नाम का डाटाबेस क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम है shopping underscore D B. D B मतलब डाटाबेस। तो ये नेम जो है मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे देखिए वेब ब्राउजर के अंदर आके मैंने अपनी एप्लीकेशन ओपन कर ली है जिसका नाम है PHP my admin। अब यहाँ पर मैं ऊपर लिंक्स में जाता हूँ जिसका नाम है डाटाबेसेस। अब यहाँ पर देखिए आपको एक टाइटल दिखेगा क्रिएट डाटाबेस। इसके नीचे आके आप किसी भी नाम का डाटाबेस क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं अभी यहाँ पर वही नाम पेस्ट कर रहा हूँ जो मैंने अभी कॉपी किया है, शॉपिंग अंडरस्कोर डी बी, और यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर दिया। और ये डाटाबेस जो है मेरा यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में क्रिएट हो चुका है। अब इसके अंदर मेरे को अपने टेबल्स इंपोर्ट करने हैं। मैंने वो जितने भी डाटाबेस से रिलेटेड टेबल्स हैं आपको डाउनलोडेड फोल्डर के अंदर दिए हैं, उसको इंपोर्ट कैसे करना है मैं अभी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको जाना है यहाँ पर इंपोर्ट पे, और यहाँ पर आपको एक लिंक दिखेगा जिसका नाम है चूज फाइल। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आप अपने एग्जाम फोल्डर के अंदर जाएंगे, जो भी आपका प्रोजेक्ट है, जैसे मेरा प्रोजेक्ट है शॉपिंग प्रोजेक्ट, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आपको एक लिंक दिखेगा, मतलब एक फोल्डर है डाटाबेस। ये देखिए मैंने इसके अंदर ऑलरेडी जो भी इस प्रोजेक्ट के अंदर टेबल्स यूज होने वाले हैं डाटाबेस के अंदर वो सारे क्रिएट करके रखे हैं। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से ओपन करने के बाद मैं नीचे जाता हूँ और यहाँ पे गो पे क्लिक कर देता हूँ। कुछ सेकंड्स के अंदर ये जितने भी टेबल्स हैं इस डाटाबेस के अंदर क्रिएट हो जाएंगे। यहाँ देखिए जो भी हमारा इंपोर्ट का सारा प्रोसेस था वो कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे टेबल क्रिएट होके आ चुके हैं। और इस डाटाबेस के अंदर मैंने ऑलरेडी यूजर नेम वगैरह भी सेट किया हुआ, पासवर्ड बाय डिफॉल्ट, उसको भी आप कभी भी चेंज कर सकते हैं। और कुछ प्रोडक्ट्स रखे हैं जिसको भी आप बाद में जाके डिलीट कर सकते हैं और अपने न्यू प्रोडक्ट्स ऐड कर सकते हैं। अब इसके बाद का क्या काम है, जो भी हमने ये डाटाबेस का नाम रखा है इसको भी हमारे को अपनी php की फाइल के अंदर कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। तो आइए अब एडिटर के अंदर हम अपना कोड ओपन कर लेते हैं।
यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपना प्रोजेक्ट फोल्डर ओपन कर लिया जिसका नाम है शॉपिंग प्रोजेक्ट। अब यहाँ पे भी मैं यही वाली फाइल ओपन कर लेता हूँ इंस्टॉलेशन स्टेप्स, क्योंकि यहाँ पर मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ कि एग्जैक्ट किस वाली फाइल के अंदर जाकर आपको डाटाबेस का नाम कॉन्फ़िगर करना है। तो यहाँ पर पहले तीन स्टेप हमने कवर कर लिए हैं। अब यहाँ पर फोर्थ स्टेप के अंदर हमारे को क्या करना है, जो भी हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर है, तो हमारे केस में है शॉपिंग प्रोजेक्ट, उसके अंदर एक एडमिन का फोल्डर है और उसके अंदर एक सब फोल्डर है P H P underscore files और उसके अंदर एक फाइल पड़ी हुई है database dot P H P। यहाँ पर जाकर हमारे को इस वाले वेरिएबल के अंदर डाटाबेस का नाम डालना है। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। पहले मैं पहले जाता हूँ ऊपर एडमिन फोल्डर में, उसके अंदर php फाइल्स और उसके अंदर हमारे को यहाँ पे फाइल मिलेगी डाटाबेस डॉट पी एच पी। ये देखिए यहाँ पर एट नंबर लाइन के अंदर आपको एक वेरिएबल दिखेगा डाटाबेस अंडरस्कोर नेम। यहाँ पर आप अपने डाटाबेस का नाम चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ शॉपिंग अंडरस्कोर डी बी, ये देखिए, और यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। ऊपर के जो तीन वेरिएबल्स हैं इनको भी आप चेंज कर सकते हैं। अगर आप अपनी लोकल मशीन पे ही काम कर रहे हैं तो यहाँ पर आप लिखेंगे लोकल होस्ट और यूज़र नेम है रहेगा रूट। अगर आप mysql यूज़ कर रहे हैं, अगर उसमें आपने कोई पासवर्ड सेट किया हो तो आप यहाँ पे दे सकते हैं। मेरे केस में यहाँ पर पासवर्ड नहीं है तो यहाँ पर मैं ब्लैंक छोड़ रहा हूँ। अब इसके बाद हमारे को क्या करना है वो हम इंस्टॉलेशन स्टेप्स वाली फाइल में देख लेते हैं। ये देखिए, अब यहाँ पे फिफ्थ स्टेप है कि हमें ये जो प्रोजेक्ट है इसको अपने ब्राउज़र में ओपन करना है। ये वाला हमारा यूआरएल रहेगा, तो मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ। अगर आपने प्रोजेक्ट का फोल्डर का जो नेम है वो अलग रखा है तो यहाँ पर आपको लोकल होस्ट के बाद अपने प्रोजेक्ट जो फोल्डर है उसका नेम देना है। तो मेरे केस में तो यही है शॉपिंग अंडरस्कोर प्रोजेक्ट, तो मैं इसी को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ ब्राउज़र में। तो देखिए मैं यहाँ पर वेब ब्राउज़र में आया और मैंने यहाँ पर अपना लिंक पेस्ट कर लिया। अब मैं यहाँ पे एंटर मारता हूँ और ये देखिए ये मेरा प्रोजेक्ट जो है यहाँ पे ओपन हो चुका है। जो भी मेरा शॉपिंग का प्रोजेक्ट है यहाँ पे देख सकते हैं आप, कुछ मैंने डमी प्रोडक्ट्स डाले हुए हैं। ये देखिए स्लाइडर भी है जैसे शॉपिंग की वेबसाइट्स पे होता है। ये पॉपुलर प्रोडक्ट्स हैं और यहाँ पे हैं कुछ लेटेस्ट प्रोडक्ट्स जो अभी अभी ऐड किए हैं लास्ट में, ये देखिए। और यहाँ पर हमारे पास एक कैटेगरी आ रही है। ये कैटेगरीज आप अपने अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हैं और बना भी सकते हैं। यहाँ पे एक वेबसाइट का आप नाम देख रहे हैं, इसको भी आप लोगों को चेंज कर सकते हैं। इस वेबसाइट में आप सर्च चीज़ कर सकते हैं और यहाँ पर आप लॉगिन वगैरह भी कर सकते हैं। ये जितना भी कोड है ये मैंने आपको ऑलरेडी डाउनलोड करके दे दिया है। अब इस यहाँ पर मैं आपको पहले दिखाता हूँ कि हमने इसके एडमिन पैनल को ओपन कैसे करना है। तो मैं इसी वाले यूआरएल को कॉपी कर लेता हूँ और एक न्यू टैब में जाकर यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ और स्लैश के बाद मुझे लिखना है इसके सब फोल्डर का नाम जिसका नाम है एडमिन।
ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने एंटर किया। अब यहाँ पर मेरे को एक यूज़र नेम और पासवर्ड देना है, तो मैंने बाय डिफ़ॉल्ट एक यूज़र नेम और पासवर्ड क्रिएट करके रखा हुआ है, वो आपको इसकी इंस्टॉलेशन स्टेप्स वाली फाइल के अंदर मिल जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मैं यहाँ पर आया और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने एडमिन लॉगिन की डिटेल्स दी हैं। तो लॉगिन जो है यूज़र नेम वो है एडमिन और पासवर्ड भी है एडमिन। इसे आप बाद में जाके चेंज भी कर सकते हैं, तो मैं अभी इसे यूज़ कर लेता हूँ। तो देखिए, मैं यहाँ पर आया, मैं यहाँ पे एडमिन लिखता हूँ और यहाँ पर भी एडमिन, और मैं यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। ये देखिए, मेरा एडमिन पैनल जो है ओपन हो चुका है। ये इसका डैशबोर्ड है। यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स मिल जाएंगी कि हमने कितने प्रोडक्ट्स ऐड किए हुए हैं, कितनी कैटेगरीज हैं और कितनी सब कैटेगरीज हैं, कितने ब्रांड हम अपनी वेबसाइट पे सेल कर रहे हैं और अब तक कितने ऑर्डर्स आ चुके हैं शॉपिंग की वेबसाइट से, और इस पे कितने यूज़र एग्जिस्ट कर रहे हैं जिन्होंने आपकी वेबसाइट पे रजिस्टर करके अपना लॉगिन क्रिएट किया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ लिंक्स हैं। सबसे पहले मैं आपको सबसे नीचे वाला लिंक दिखाता हूँ जिसमें है ऑप्शंस। ये एक्चुअल में वेबसाइट की ऑप्शंस हैं। यहाँ पे आप वेबसाइट का कोई भी एक नेम क्रिएट कर सकते हैं, जो भी आपकी वेबसाइट का नाम होगा। और अगर आप यहाँ पे वेबसाइट का आपने कोई लोगो बनाया है तो उसको यहाँ से आप अपलोड कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी अपलोड करके एक फाइल रखी हुई है। अगर आपके केस में कोई भी फाइल नहीं होगी तो आप सिंपल नाम भी दिखा सकते हैं वहाँ पर। और ये एक साइट का टाइटल है जो आपको टाइटल बार में दिख रहा है ऊपर, ये देखिए सबसे ऊपर टाइटल बार में, ये भी आप चेंज कर सकते हैं। कुछ साइट की डिस्क्रिप्शन है, अगर आप चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट गूगल पर रैंक करे तो उसकी आप डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। इसके अलावा जो आपको वेबसाइट पे ईमेल आईडी दिख रहा है, फ़ोन नंबर दिख रहा है, या नीचे फूटर में कॉपीराइट का जो भी आपको डिस्प्ले हो रहा है सारा टेक्स्ट, वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे एक फॉर्मेट है करेंसी फॉर्मेट, तो आप अपनी कंट्री के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो करेंसी फॉर्मेट है उसको चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप डॉलर भी यूज़ कर सकते हैं। इंडिया में रुपीज़ यूज़ होते हैं इसलिए मैंने यहाँ पर आर एस लिखा है। इसके अलावा अगर आप अपनी वेबसाइट पे अपना कॉन्टैक्ट डिटेल दिखाना चाहते हैं तो उसको भी आप यहाँ पे एड्रेस को यहाँ पे डाल सकते हैं। ये सारा टेक्स्ट दिखता कहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ईमेल आईडी वगैरह। जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल आ रही है, ये सारी ऑप्शन वाले पेज से ही आ रही है। और ये देखिए जो भी कॉपीराइट का यहाँ पे आपको टेक्स्ट दिख रहा है ये भी ऑप्शन वाले पेज से ही आ रहा है। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ जो हमारे पास यहाँ पे यूजर्स करके लिंक आ रहा है, जो भी आपकी वेबसाइट पे यूजर्स ने रजिस्ट्रेशन की है उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिल सकती है। ये देखिए, तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट मैंने कुछ डमी यूज़र नेम क्रिएट करके रखे हुए हैं, मैं भी आपको इससे लॉगिन भी करके दिखाऊंगा। उसके बाद हम यहाँ पे जाते हैं ऊपर ब्रांड्स में, ऑर्डर्स हम बाद में देखेंगे सबसे लास्ट में। सबसे पहले हैं ब्रांड्स, जो भी आप अपनी वेबसाइट पे सेल करना चाहते हैं ये अलग अलग ब्रांड्स रखे हैं। जैसे आप देखते हैं यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स की ही सिर्फ कैटेगरी है और उनके ब्रांड के नेम है सैमसंग, एल जी, लिनोवो, रियलमी। ये भी आप यहाँ पे जाके ऐड न्यू पे जाके क्रिएट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर आप ब्रांड नेम देंगे, ये किस कैटेगरी में आता है, मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक्स में आता है, मैन के क्लोथिंग में आता है, वुमन के क्लोथिंग वगैरह में आता है, या फुटवेयर में या फर्नीचर में। ये जितनी भी कैटेगरी भी है ये भी आप चेंज कर सकते हैं। ये ऊपर कैटेगरी का लिंक है, मैं दोबारा से आपको ब्रांड पे जाके दिखाता हूँ। अगर आप किसी एग्जिस्टिंग ब्रांड का टाइटल चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप एडिट पे भी क्लिक कर सकते हैं, और अगर आप इसको रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पे रिमूव का बटन भी है। इसके बाद मैं आपको कैटेगरी में जाके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर हमने कुछ कैटेगरीज बनाई हुई हैं, फर्नीचर, वुमन, मैन और इलेक्ट्रॉनिक्स। इसको भी आप बढ़ा भी सकते हैं या इस एग्जिस्टिंग कैटेगरी को भी आप अपडेट या डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पर तीनों बटन दिख रहे हैं, ऐड न्यू, अपडेट और डिलीट। इसी के बाद इसमें एक सब कैटेगरी की भी हमने ऑप्शन दी है, मतलब कि जैसे आप वुमन पे क्लिक करते हैं तो वुमन में आपको क्या-क्या मिल सकता है, जैसे कि आपको उसके फुटवेयर्स, उसकी क्लोथिंग या उसका कॉस्मेटिक का जो भी सामान होता है, अगर वो अपनी वेबसाइट पे सेल करना चाहते हैं तो उसकी सब कैटेगरी भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। ये जितनी भी सब कैटेगरी है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस कैटेगरी में आ रही है। जब भी आप क्रिएट करने लगेंगे तो उसके लिए आपको यहाँ पे जाना है ऐड न्यू पे, तो यहाँ पे जाके आप क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए हमने दो ऑप्शंस और दिए, एक है शो इन हेडर और शो इन फुटर। अगर आप यहाँ पे क्लिक करके इसे शो इन हेडर कर देते हैं, देखिए जैसे मैंने ऑन कर दिया, अब मैं यहाँ पर अगर आपको पेज को रिफ्रेश करके दिखाऊंगा तो यहाँ पर देखिए साड़ी नाम की जो हमारे पास सब कैटेगरी है वो यहाँ पे ऐड हो चुकी है। तो जो भी आपको हेडर के मेन्यू में दिखाना है उसको आप यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। अभी मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। इसी तरह यहाँ पर हमारे पास एक फुटर में भी एक लिंक है, उसको भी आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए फुटर में भी एक लिंक आ रहा है। अगर आप इसे हटाना चाहते हैं या इसमें कुछ ऐड करना चाहते हैं तो वो सारी कैटेगरीज आप यहाँ से हाइड या शो कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे है हमारे पास प्रोडक्ट्स, जो सबसे मेन टॉपिक है इसका वेबसाइट पे। जो भी हम प्रोडक्ट अपनी वेबसाइट पे सेल करना चाहते हैं वो सब आपको यहाँ से दिख जाएंगे। देखिए यहाँ पर एक प्रोडक्ट का आईडी है, उसका टाइटल है कि प्रोडक्ट का बेसिकली नाम क्या है, वो किस कैटेगरी में आता है, उसके ब्रांड वगैरह भी आप यहाँ पे शो कर सकते हैं, उसके प्राइजेज़ हैं, उसकी क्वांटिटी है, जो भी यूज़र ने मतलब कि आपने उसकी इमेज बनाई है यहाँ पर अपलोड की है वो भी आपको यहाँ पे एज ए थंबनेल भी दिख जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे आ रहा है एक्टिव स्टेटस, मतलब कि ये प्रोडक्ट अभी एक्टिव है, इसका मतलब है ये आपकी वेबसाइट पे शो हो रहा है। अगर ये इनएक्टिव होगा, मतलब कि अगर आप ये प्रोडक्ट आपके पास है ही नहीं एज ए स्टॉक में, तो आप इसे इनएक्टिव भी कर सकते हैं। मतलब कि अगर ये पूरा प्रोडक्ट खत्म हो चुका है आपके वेयर हाउस में तो आप इसको इनएक्टिव भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे एडिट बटन पे जाना होगा।
और देखिए यहाँ पर सारी ऑप्शंस आ रही हैं। अगर आप डिस्क्रिप्शन वगैरह भी ऐड करना चाहते हैं, कैटेगरी, सब कैटेगरी या इसका ब्रांड नेम भी बताना चाहते हैं तो वो सब बता सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर स्टेटस आ रहा है लास्ट में पब्लिश। अगर आप इसे ड्राफ्ट कर देंगे तो ये इनएक्टिव हो जाएगी। तो अभी मैं इसे नहीं कर रहा हूँ, अभी मैं इसे पब्लिश ही रख रहा हूँ। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर हमारे पास एक ऑर्डर्स करके भी एक लिंक है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो जितने भी आपके पास ऑर्डर्स आए होंगे वो सारे आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। मतलब कि ये ऑर्डर का आईडी है, इस ऑर्डर पे मतलब कि जो भी यूज़र आपकी वेबसाइट पे आया उसने क्या ऑर्डर प्लेस किया है, ये प्रोडक्ट का आईडी है और ये उसकी क्वांटिटी है, इसका टोटल प्राइस मतलब कि टोटल अमाउंट कितनी बनी है, ये किस एड्रेस पे आपको भेजना है वो सब दिया हुआ है, ऑर्डर की डेट क्या है और इसका स्टेटस क्या है पेमेंट का, ये पेड हो चुकी है कि नहीं। और जैसे ही आप ये ऑर्डर पैक करके इसको डिलीवर कर देंगे तो यहाँ पर आप कंप्लीट की ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पे आ जाएगा डिलीवर्ड, जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है, मतलब कि ये जो दो प्रोडक्ट्स हैं ऑर्डर्स, इनको आप डिलीवर कर चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग ऑर्डर्स आए हुए हैं, जिससे आपको पता लग रहा है कि इन ऑर्डर्स को भी भेजा नहीं है। और ये इनके कोड दिए हुए हैं, इस कोड से आप सर्च करके देख सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट है और इसकी यूज़र ने कितनी क्वांटिटी बाय की है, जैसे वन वन। और अगर आपके पास कोई भी प्रोडक्ट बिल्कुल ख़त्म हो चुका है किसी क्वांटिटी का, मतलब कि किसी, किसी प्रोडक्ट का अगर कोई प्रोडक्ट बिल्कुल ख़त्म हो चुका है तो आपको सारा जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर आपको डैशबोर्ड में दिख जाएगी। यहाँ पे देखिए ऊपर आ रहा है आउट ऑफ स्टॉक, तो ये प्रोडक्ट का कोड कौन सा है, ये वाला, ये वाला जो प्रोडक्ट है ये बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। और लास्ट में यहाँ पर है हमारे पास ऑप्शन, जिस भी एडमिन ने यहाँ पर लॉगिन किया हो वो अपना पासवर्ड चेंज कर सकता है, जो कि मैंने भी आपको डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम और पासवर्ड दिखाया एडमिन एडमिन, तो उसका आप पासवर्ड भी यहाँ पे जाके चेंज कर सकते हैं। और जब भी आपको एडमिन से लॉग आउट करना है तो यहाँ से आप लॉग आउट भी कर सकते हैं। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि जो फ्रंट एंड है, मतलब कि हमारी वेबसाइट का, जब भी कोई यूज़र आएगा वो किसी भी प्रोडक्ट के बारे में देखना चाहता है वो देख सकता है। जैसे कि देखिए मैं यहाँ पर गया, यहाँ पर हमारे पास होवर पे तीन ऑप्शंस आ रही हैं। सबसे पहली जो लास्ट में आपको ऑप्शन दिख रही है यह है विश लिस्ट, मतलब कि यूज़र जो है वो आपकी वेबसाइट पे अभी कुछ सर्च कर रहा है, किसी प्रोडक्ट को देख रहा है, तो वो अपनी विश लिस्ट में से ऐड कर सकता है। बाद में वो उसे ख़रीदना चाहता है कि नहीं वो उसे हटा भी सकता है या अपने ऐड टू कार्ट भी कर सकता है। अगर आप सीधा ही ऐड टू कार्ट करना चाहते हैं तो इस प्रोडक्ट को यहाँ से भी कर सकते हैं। अगर आप इस प्रोडक्ट की डिटेल देखना चाहते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आइकन पे क्लिक करेंगे जहाँ पे आई का आइकन है, तो मैं इस पर भी क्लिक करता हूँ।
ये देखिए, यहाँ पर आपके पास प्रोडक्ट की पूरी इमेज आ जाएगी। यहाँ पे आपके पास जूम करके एक प्लगइन आ रहा है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रोडक्ट कैसा दिखता है। यहाँ से भी आप ऐड टू विश लिस्ट कर सकते हैं, ऐड टू कार्ट कर सकते हैं। इस प्रोडक्ट की जितनी भी डिटेल्स हैं वो आपको सारी यहाँ पर मिल जाएगी। ये एक बेसिक ई कॉमर्स का प्रोजेक्ट है, तो यहाँ पर मैंने कोई आपको रिव्यूज़ की ऑप्शन नहीं दिखाई यहाँ पर, जैसे कि आमतौर पे वेबसाइट्स पे होती है। अगर आप वो भी डालना चाहते हैं तो वो बना सकते हैं। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी ऑप्शन आ रही है, जैसे कुर्तीज़, अगर मैं इसी पे क्लिक कर दूंगा, ये एक सब कैटेगरी है, तो जितनी भी कुर्तीज़ होंगी वो सारी यहाँ पर दिखने लगेंगी। तो अभी तो यहाँ पर कुछ नहीं है। देखिए मैं लैपटॉप पे क्लिक करता हूँ तो जितने भी लैपटॉप्स के हमारे पास प्रोडक्ट्स हैं वो सारे आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको मैं ऐड टू कार्ट कैसे करता हूँ। तो मैंने यहाँ पर ऐड टू कार्ट पे क्लिक किया तो आप देखेंगे यहाँ पर ऑटोमेटिकली वन आ गया कि ये मैंने अपनी कार्ट में ऐड कर लिया। अब मैं जैसे यहाँ पर जाता हूँ, देखिए मोबाइल्स में, और इसको भी ऐड टू कार्ट कर लेता हूँ। तो आप देखेंगे जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पर आ गया टू, इसका मतलब मैंने अपनी कार्ट में दो प्रोडक्ट्स को ऐड कर लिया। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये देखिए जो भी हमने प्रोडक्ट यहाँ पे ऐड टू कार्ट किया उनकी थंबनेल आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, उनका आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिख रही है, उनका प्राइस दिख रहा है, ये क्वांटिटी आ रही है। यूज़र यहाँ पे जाके अपनी क्वांटिटी को बढ़ा भी सकता है या कम भी कर सकता है, उसी के अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पर प्राइस भी चेंज हो रहा है। और यहाँ से आप अपने ऐड टू कार्ट में से रिमूव भी कर सकता है यूज़र इस क्रॉस पे क्लिक करके। देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये देखिए अगर इसके बाद यूज़र कोई भी और शॉपिंग करना चाहता है तो कंटिन्यू शॉपिंग करेगा। अगर वो सीधा चेकआउट पे क्लिक करना चाहता है तो यहाँ पे जाएगा प्रोसीड टू चेकआउट। ये देखिए अब यहाँ पर आपको यूज़र को अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। अगर वो फर्स्ट टाइम आपकी वेबसाइट से कुछ परचेज कर रहा है तो उसको सबसे पहले रजिस्टर करना है। मैं आपको रजिस्ट्रेशन का फॉर्म दिखा देता हूँ। ये देखिए सारा रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है। तो मैंने एक डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम और पासवर्ड बना के रखा हुआ है, जिसके बारे में मैंने पूरी डिटेल जो है इंस्टॉलेशन स्टेप्स में दी है। मैं दोबारा से कार्ट में जाता हूँ और सबसे पहले मैं यूज़र नेम और आपको पासवर्ड दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए, यहाँ पर आपके सामने आएगा डेमो यूज़र लॉगिन डिटेल। तो एक यूज़र मैंने क्रिएट करके रखा हुआ user at the rate Gmail dot com, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इसका पासवर्ड है यूज़र वन। तो देखिए मैं यहाँ पर प्रोसीड टू चेकआउट पे गया और यहाँ पर मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ यूज़र नेम और पासवर्ड है यूज़र वन। ये देखिए मैं यहाँ पर लॉगिन किया।
और ये लॉगिन हो चुका है। आप देख रहे हैं यहाँ पर यूज़र का जो नेम है वो यहाँ पे दिखा भी रहा है, माई प्रोफाइल, माई ऑर्डर्स, जो भी आपने पहले भी ऑर्डर्स प्लेस किए होंगे वो सारे आपको यहाँ पे दिख जाएंगे और यहाँ से आप लॉग आउट भी कर सकते हैं। इसके बाद में अब मैं यहाँ पे जाता हूँ प्रोसीड टू चेकआउट, मतलब कि अगर मैं यूज़र हूँ और यहाँ से पेमेंट करना चाहता हूँ, फाइनल पेमेंट, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। और यहाँ पर मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने इंस्टामोजो करके एक पेमेंट गेटवे लगाया। इंस्टामोजो डॉट कॉम एक वेबसाइट है जो इंडिया में काफ़ी पॉपुलर है पेमेंट गेटवे लगाने के लिए, तो उसको मैंने यहाँ पर यूज़ किया। ये कॉन्फ़िगर कैसे करना है इसके बारे में मैंने पूरी डिटेल जो है मैंने इंस्टॉलेशन स्टेप्स डॉट टी वाली फाइल में सब डिटेल में दे रखी है कि इसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है इंस्टामोजो को। तो यहाँ पर लास्ट में यूज़र जो अपना ईमेल वगैरह, फ़ोन नंबर वगैरह देके जो भी पेमेंट जैसे भी करना चाहता है, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से या यूपीआई से या पेटीएम से, किसी से भी कर सकता है। तो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि इसको कॉन्फ़िगर कैसे करना है इंस्टामोजो को, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट जो है यहाँ पर हमारा एक टेस्टिंग यूज़र नेम आ रहा है, कपिल, आप रेन देख सकते हैं। तो जब भी आप अपनी वेबसाइट बना रहे होंगे तो यहाँ पर आपका प्रॉपर आपकी वेबसाइट का नाम आना चाहिए कि यूज़र जो है किसको पेमेंट कर रहा है, तो उसको भी आप चेंज करेंगे। मैं अभी आपको दिखाता हूँ कैसे करना है वो सब। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लास्ट में जो हमारे पास installation step dot T X T file है, इसमें लास्ट में मैंने आपको चार स्टेप्स के अंदर इंस्टामोजो को कॉन्फ़िगर कैसे करना है अपनी शॉपिंग की वेबसाइट पे सब बताया हुआ है। सबसे पहले आपको इसकी वेबसाइट ओपन करनी है। देखिए जो इसकी Official Website है वो है इंस्टामोजो डॉट कॉम। अगर जस्ट आप यहाँ पे टेस्टिंग ही कर रहे हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पे ये वाला यूआरएल यूज़ करना है जिसमें है test dot Instamojo dot com. तो मेरा सजेशन यही है कि आप इसी को यूज़ करिए, इसी पे जाके लॉगिन क्रिएट करिए, क्योंकि अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स देनी पड़ेंगी, आपको अपनी बैंकिंग की डिटेल्स वगैरह, तभी आपका यूज़र नेम जो है वो क्रिएट होगा। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, इस वाले लिंक पे जाना है, instamojo dot com slash integrations. ये लिंक तब तक ओपन नहीं होगा जब तक आपने लॉगिन नहीं किया होगा। तो मैं एक बार आपको इसे लॉगिन करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ देखिए वेब ब्राउजर के अंदर मैंने अपनी वेबसाइट ओपन कर ली है जिसका नाम है इंस्टामोजो डॉट कॉम। अब यहाँ पे जाके सबसे पहले आपको साइन अप करना है, मतलब कि अपना अकाउंट क्रिएट करना है। तो मैंने ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हुआ है, इसलिए मैं यहाँ पे लॉगिन पे जाता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ। और यहाँ पर आपको अपने यूज़र नेम और पासवर्ड देने हैं। तो उस यूज़र नेम और पासवर्ड को देके मैं इसे लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ देखिए मैं लॉगिन कर चुका हूँ, आप यहाँ पे देख रहे हैं। अब मैं यहाँ पर मेरे को वही लिंक ओपन करना है जो मैंने आपको इंस्टॉलेशन स्टेप्स वाली फाइल के अंदर दिया हुआ है। तो देखिए मैं यहाँ पर आया अपनी सेकंड स्टेप में और यहाँ पर हमारे पास लिंक है इंटीग्रेशन का, तो मैं यहाँ से इसे कॉपी कर लेता हूँ। देखिए अगर आप यहाँ पर टेस्ट नाम का जो हमारा सब डोमेन है उस पर काम कर रहे हैं, मतलब कि टेस्टिंग कर रहे हैं जस्ट, तो आपको इस वाले लिंक पे जाना है। तो मैं इस वाले लिंक पे जा रहा हूँ और यहाँ पर जाकर ऊपर इसे पेस्ट कर देता हूँ।
ये देखिए, जैसे आप यहाँ पे जाएंगे तब आपको यहाँ पर ऊपर तीन तरीके के लिंक्स दिखेंगे। लिंक्स नहीं है, बेसिकली यहाँ पर आपको एक कोड मिलेगा जिसको अभी मैंने हाइड किया हुआ है। सबसे पहला है एपीआई की, मतलब कि जो भी आप अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं उसकी एक यूनिक एपीआई की होती है, क्योंकि एक्चुअल में जब हम इंस्टामोजो अपनी वेबसाइट पे इंप्लीमेंट करेंगे तो इसकी एक्चुअल में एपीआई यूज़ करेंगे। तो उस एपीआई को यूज़ करने के लिए आपको एक की यूज़ करनी पड़ेगी जो एक तरीके का यूज़र नेम और पासवर्ड होता है। तो ये उसकी की है और यहाँ पर एक ऑथेंटिकेशन टोकन दिया हुआ है, ये एक तरीके का पासवर्ड होता है। तो यहाँ से आपको इसका पासवर्ड मिल जाएगा और इस एपीआई की को और ऑथेंटिकेशन टोकन को, मतलब कि यूज़र नेम और जो ये पासवर्ड है एपीआई का, इसको यूज़ कहाँ करना है, मतलब कि वो एपीआई आपको कहाँ से मिलेगी, उसका लिंक भी मैंने आपको इंस्टॉलेशन स्टेप्स वाली फाइल के अंदर दिया हुआ है। मैं भी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मैं यहाँ पर गया, यहाँ पर हमारे पास थर्ड स्टेप है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर जाकर हमारे को एक php का एक लिंक दिखेगा, उस पर क्लिक करना है। वहीं से हमारे को इसका कोड मिलेगा php वाला। अगर आप किसी और लैंग्वेज पे काम कर रहे हैं तो उसकी एपीआई का कोड भी अलग होगा। तो देखिए, मैं यहाँ पर गया अपने अलग टैब में और इसको ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर जो ये हमारा यूआरएल है पूरा ओपन हो चुका है। मैं आपको एक बार ऊपर जाके दिखाता हूँ इस पेज में सबसे टॉप पे। यहाँ पे देखिए अलग-अलग तरीके के लिंक्स हैं। जो भी आप अलग-अलग तरीके की पेमेंट करना चाहते हैं, रिफंड लगाना चाहते हैं अपनी वेबसाइट पे, तो उसका कोड भी आपको अलग करना पड़ेगा। तो रिफंड का कोड तो हमने नहीं किया, हमने जस्ट यहाँ पे किया है पेमेंट रिक्वेस्ट का कोड। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ पोस्ट पे, और ये देखिए यहाँ पर आपके सामने आप राइट साइड में देख सकते हैं अलग-अलग लैंग्वेजेस आ रही हैं। पाइथन है, नोड है, php है और लास्ट में रूबी है। तो यहाँ पर मैं php पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जितना भी कोड है ये सारा php का कोड है। बिल्कुल आपको कोई भी कोड अपने आप से नहीं लिखना, ये सारा का सारा कोड मैंने ऑलरेडी यूज़ किया हुआ है, ये सारा php का कोड है। यहाँ पर आपको देखिए की और पासवर्ड डालना कहाँ पे, मतलब कि ऑथेंटिकेशन टोकन आपको डालना कहाँ पे, यहाँ पर जो भी आपकी की होगी उसको आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है और जो भी ऑथेंटिकेशन कोड होगा उसको आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। ये फाइल भी मैंने ऑलरेडी एक बना के अपने प्रोजेक्ट के अंदर रखी हुई है, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आया अपने प्रोजेक्ट फोल्डर में और यहाँ पर देखिए इंस्टॉलेशन स्टेप्स के अंदर लास्ट में जो लास्ट स्टेप है फोर्थ स्टेप, वहाँ पर दिए जो भी आपका प्रोजेक्ट का फोल्डर है उसके अंदर एक फाइल होएगी instamojo.php। मैं अभी आपको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ देखिए ये फाइल है instamojo.php। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारा का सारा वही कोड है जो मैंने यूज़ किया उस फाइल से।
बस इसमें लास्ट में आके जहाँ पर वो वेरिएबल को इको कर रहा है उसके बाद मैंने इसको यहाँ पर अपना अलग कोड किया है। तो ये जितना भी कोड है यहाँ पर मैंने जस्ट एपीआई की को चेंज किया है। इसको आपको चेंज करना होगा क्योंकि यहाँ पर हमने अपनी टेस्ट की लगा रखी है। अगर आप इसको एज इट इज़ यूज़ कर लेंगे तो बेसिकली ये टेस्टिंग के लिए आपकी जितनी भी पेमेंट्स हैं वो हमारे पास आ जाएंगी। तो मैं कहूँगा कि इसको आप चेंज कर लीजिए। और अगर आप यहाँ पर टेस्ट वाला सब डोमेन यूज़ नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको डोमेन नेम भी अलग से रखना पड़ेगा, मतलब कि इंस्टामोजो डॉट कॉम, उसके बाद यही वाला यूआरएल रहेगा। और अगर आप अपने सिस्टम पे वैसे ही चेक कर रहे हैं तो यहाँ पर इस वाले डोमेन को भी यूज़ कर सकते हैं, test dot Instamojo dot com. ये सब कुछ मैंने आपको इंस्टॉलेशन स्टेप्स वाली फाइल के अंदर सब कुछ बता रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इस प्रोजेक्ट का पूरा कोड तो मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, मगर ये पूरा कोड बिल्कुल वैसे ही है जैसे हमने न्यूज़ प्रोजेक्ट का एक पूरा ब्लॉग बनाया था php के अंदर। बस यहाँ पर हमने ऊप्स यूज़ किया है और ऊप्स के अंदर वही क्लास यूज़ की है, क्रूड क्लास, जो मैंने आपको पिछले कुछ वीडियोस में आपको बनानी सिखाई थी। और वो सारी क्रूड क्लास जो है हमने इस वाली फाइल के अंदर रखी है जिसका नाम है डाटाबेस डॉट php। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर जो मेन क्लास है उसका नाम है डाटाबेस। इसी पूरी क्लास को ही हम अपने पूरे प्रोजेक्ट में यूज़ कर रहे हैं। इस क्लास के अंदर मैंने अलग-अलग मेथड्स बनाए, एक है इंसर्ट का मेथड, एक है इसी तरह अपडेट, डिलीट का मेथड। यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये सब के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ पिछली वीडियोस में। और ये एक पेजिनेशन का मेथड है जिसको हमने अलग से बनाया इस वीडियो में, जिसके लिए आप सिर्फ इस पेजिनेशन मेथड को यूज़ करके अपने पेज में कहीं पर भी पेजिनेशन लगा सकते हैं। और ये सिंपल सीक्वल का मेथड है, अगर आप अपनी कोई सीक्वल की कमांड देना चाहते हैं। ये देखिए, तो इसी क्लास को ही हमने यूज़ किया है। तो मैं कहूँगा कि आप पहले इस वाले प्रोजेक्ट को पूरा देख लीजिए, जो हमारा वो क्रूड क्लास वाला प्रोजेक्ट है जिसको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, क्योंकि अगर आपको वो समझ में आ गया तो ये प्रोजेक्ट ऑटोमेटिकली अपने आप समझ में आ जाएगा। तो ये था हमारा ई कॉमर्स वाला प्रोजेक्ट जिसको हमने इस वीडियो में यूज़ किया है। आप देख सकते हैं सारे प्रोडक्ट्स हैं, यहाँ पे कैटेगरी एरिया है और यहाँ पर आप कुछ भी सर्च भी कर सकते हैं जो भी आप सर्च करना चाहें। तो ये था हमारा पूरा ई कॉमर्स वेबसाइट का प्रोजेक्ट। अगर आपकी कोई भी क्वारी है इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड तो मुझसे नीचे आप जाके कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसके जवाब देने का जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगा। होप सो आपको ये हमारा वीडियो tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.